नमस्कार, The News देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं Srishti Mishra. One nation one election को लेकर जो चर्चाएं तेज हो रही थी, इस वक्त की ब्रेकिंग News ये सामने आ रही है कि आज तीन बजे दोपहर को पूर्व राष्ट्रपति ramnath kovind के आवास पर यह पहली मीटिंग होनी है आधिकारिक तौर पर वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर जो कमेटी बनाई गई थी। देखिए, आठ लोग इस कमेटी में शामिल हैं। अधीर रंजन चौधरी ने Amit Shah को पत्र लिखा और कहा कि मुझे इस कमेटी का सदस्य नहीं रहना है, क्योंकि इसमें ना mallikarjun kharge को लिया गया है और ये केंद्र के अलग मंशे को दर्शाती है। लंबी चौड़ी लेख लिखकर अधीर रंजन इससे साइड हट गए। और अब देखिए, ramnath kovind के आवास पर यह मुलाकात इतनी अहम है, यानी वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर ये राग छिड़ चुका है कि इसके लिए कमेटी बन चुकी है। अब आज पहली मीटिंग है। देखिए, पहली मीटिंग है, इसमें रूपरेखा तैयार की जाएगी कि आखिर इसको किस तरीके से इसके ढांचे को तैयार करना होगा, इसका लेखा जोखा तैयार करना होगा, आखिर किस तरीके से इसकी विशेष प्रक्रिया एक चलेगी। रिपोर्ट आएंगे, चुनाव आयोग के हो, विधि आयोग के हो, तमाम आयोगों की रिपोर्ट लॉ कमीशन को सौंपे जाएंगे। इसके बाद ये तय होगा कि आखिर देश में वन नेशन वन इलेक्शन क्या जायज है, क्या सटीक है। देखिए दर्शकों, केंद्र लगातार ये कह रही है इससे अरबों रुपए की बचत होंगे, देश का पैसा बचेगा, देश का पैसा देश में रहेगा। और देखिए, देश का पैसा देश में जो खर्च हो रहा था हर छह महीने पर इलेक्शन, देखिए कई कैबिनेट मिनिस्टर से जब इसके लिए बयान लिए गए, प्रतिक्रियाएं लिए गई, तो यही कहा गया कि अरबों रुपए बर्बाद होते हैं और इस बर्बादी से अच्छा है कि एक देश एक चुनाव हो, भैया छुट्टी हो जाएगी, पैसों की बचत भी होगी, इसके साथ विकास कार्यों में जो रुकावट आती है वो भी नहीं होगी और केंद्र को एक मजबूत गठन मिलेगा, एक स्मूथ फुल सरकार चल पाएगी, सरकार को चलने में फिर दिक्कत नहीं होगी। क्योंकि देखिए, जितने पैसे इलेक्शन से बचेंगे, चाहे वो पंचायत इलेक्शन हो, असेंबली इलेक्शन हो, देखिए हमेशा ही इलेक्शन रहते हैं और देश में चुनाव इस तरीके से होते हैं जैसे त्योहार है, जैसे त्योहार कैसे एक एक महीने पे आते रहते हैं, वैसे ही इलेक्शन है। इलेक्शन का जो रवैया रहता है हमेशा ही उससे इंसान अपने शेड्यूल को निकालता है, समय निकालता है एक वोट देने के लिए। कई बार लोग ये कहते हैं कि मेरे ऑफिस में बहुत महत्वपूर्ण काम था, मैं वोट देने नहीं जा पाया, क्योंकि देखिए देश में अत्यधिक इलेक्शंस होते हैं। अब इससे छुटकारा पाने के लिए अगर एक इलेक्शन हो जाएगा तो उस पर आधिकारिक छुट्टी भी रहेगी, वोटिंग के दिन छुट्टी भी रहेगी ताकि वो वोट दे पाए। और देखिए, इन्हीं सब तमाम कारणों के चलते ये चर्चा छिड़ चुकी है और ये चर्चा व्यापक स्तर पर हो रही है। आज सभी लोग ramnath kovind के आवास पर जुटने वाले हैं, इसकी आधिकारिक बैठक होने वाली है। अध्यक्षता इस बैठक की करेंगे ramnath kovind। और वैसे भी ये जो आठ सदस्यीय कमेटी का गठन हुआ है उसके अध्यक्ष ramnath kovind ही हैं। कोविंद को केंद्र ने शुभकामनाएं दी और उनका स्वागत किया कि इस प्रस्ताव को ramnath kovind ने स्वीकार किया और इसकी चर्चा के लिए वो तैयार हैं, इसके लिए रूपरेखा तैयार करने के लिए वो तत्पर प्रयास करेंगे। आगे मैं आपको बता दूं कि पहली मीटिंग आज है, 3 बजे होगी। अध्यक्षता में ramnath kovind नजर आएंगे। One nation one election committee कैसे बनेगी, कैसे कौन लोग काम करेंगे, किस तरीके से आयोगों की रिपोर्ट कितने दिनों में दर्ज कराए जाएंगे, कितने रिपोर्ट सौंपे जाएंगे, जनता का रुझान किस तरीके से रिकॉर्ड किया जाएगा, ये सब बातों की चर्चा होगी। आगे मैं आपको बता दूं कि अभी कुछ दिन पहले ही इसको लेकर 8 सदस्यीय टीम का गठन हुआ था और आज इसकी पहली आधिकारिक बैठक है। तो कई चर्चा इसमें तेज है कि अलग-अलग कहीं ना कहीं इस पर चर्चा तेज होगी, अलग-अलग काम सौंपे जाएंगे, जिम्मेदारियां मिलेगी अधिकारियों को। इसके साथ सरकार को एक अलग तरीके से एक्टिव रहना जरूरी होगा, सरकार को और तेज गति से काम करना होगा। वन नेशन वन इलेक्शन के चुनाव आयोग की रिपोर्ट तैयार करने में अत्यधिक समय लगने वाला है। और देखिए यहां पर कहा जा रहा है कि दोपहर 3 बजे ये मीटिंग होगी और ये मीटिंग जो है इसमें सभी सदस्य मौजूद रहने की संभावनाएं तेज है। एक बार मैं आपको बता दूं, कमेटी में कुल 8 सदस्य हैं। एक बार मैं नाम ले लेती हूं कौन-कौन से वो सदस्य हैं जो इस कमेटी के गठन के वक्त में थे और इनको ऐड किया गया है। देखिए कैबिनेट मिनिस्टर Amit Shah जी हैं, अधीर रंजन चौधरी है जिन्होंने लेटर लिखा है कि मुझे इस कमेटी में नहीं रहना है, गुलाम नबी आजाद हैं, एन के सिंह है, सुभाष है, हरीश साल्वे जी हैं, संजय कोठारी अन्य सदस्य होंगे। गौरतलब है Congress सांसद अधीर रंजन चौधरी ने इस कमेटी से अपना नाम वापस लेने के लिए मांग की थी। वन नेशन वन इलेक्शन का देखिए सरकार हर तरीके से फायदा बता रही है। सरकार कह रही है इसके पीछे एक बहुत अच्छा तर्क है, सैकड़ों हजार करोड़ रुपए की बचत जो मैंने आपको बताया, एक देश एक चुनाव अगर लागू होता है तो लोकसभा और राज्य विधानसभा के चुनाव एक साथ होंगे और मतदान भी एक ही समय पर होगा। देखिए दर्शकों, आपने देखा होगा विधानसभा चुनाव आते हैं तो राज्य में एक लड़ाई सी छिड़ जाती है, वो सब सभी लड़ाइयों से छुटकारा मिलेगा। सांप्रदायिक दंगे फैलते हैं, चुनाव जितने होते हैं, जितने चुनाव उतनी लड़ाइयां, और अगर एक चुनाव होगा तो शांतिपूर्ण होगा, सरकार इसको संभाल पाएगी, पुलिस बलों को अत्यधिक काम नहीं करना पड़ेगा। इलेक्शन में देखिए पुलिस बलों की छुट्टी रहती ही नहीं है और वो बेहद परेशान हो जाते हैं, लड़ाई पीट होती है और इस तरीके से इलेक्शन का जो रूप है वो भयंकर हो जाता है, क्योंकि देश का चुनाव ऐसा ही है, चुनाव मतलब लड़ाई। और देखिए इसी वजह से कहा जा रहा है कि एक इलेक्शन हो जाएगा तो इन सभी तमाम दिक्कतों से, परेशानियों से, जो आने वाले रास्तों में रोड़े बनते हैं, बाधा बनते हैं, सबसे सरकार को छुट्टी मिल जाएगी और सरकार एक सुलभता से काम कर सकेगी, जनता के लिए काम कर सकेगी, जनता के लिए सुन पाएगी, उनकी समस्या सुन पाएगी। अब देखिए यहां पर विपक्षी गठबंधन को तगड़ा झटका इस बात से इसलिए क्योंकि विपक्षी गठबंधन के राज्य के विद-, मुद्दे खत्म हो जाएंगे और विपक्षी गठबंधन कह रहे हैं कि केंद्र सरकार के वोट कम हो रहे हैं, इसी डर से केंद्र सरकार ने ये किया है, ये राग छेड़ा है। हालांकि इस विशेष सत्र में इसकी आने की संभावनाएं बहुत ज्यादा कम हैं, बहुत ज्यादा है नहीं, बहुत ज्यादा कम है। और देखिए इस पर चर्चा हो सकती है, लेकिन 18 से 22 सितंबर जो संसद का विशेष सत्र बुलाया गया है उसमें संभावनाएं तेज है कि उसमें इस प्रस्ताव को नहीं लाएगी केंद्र सरकार। आगे मैं आपको बता दूं कि इस पर INDIA गठबंधन में हड़कंप मचा हुआ है। केजरीवाल कह रहे हैं मैं इसके अगेंस्ट हूं, सरकार केवल नौटंकी करना चाहती है, सरकार जानती है उनके वोट कम हो रहे हैं, 4-6 वोट कम हो जाएंगे इसलिए ऐसा कर रही है। राज्य के मुद्दे सरकार खत्म करना चाहती है, सरकार को पता है कि वो जीत नहीं सकती है और इसी वजह से सरकार ये कर रही है। Congress पार्टी भी इससे खफा है। देखिए जयराम रमेश ने भी कहा ये क्या नया शगुफा है, ये हमें पसंद नहीं आ रहा है। और देखिए इसी को लेकर के अब आपको बता दें कि आज mallikarjun kharge भी मीटिंग करते नजर आएंगे। और देखिए mallikarjun kharge भी लगातार बैठकों का दौर बुला रहे हैं। उन्होंने कह दिया कि विशेष सत्र के पहले हम भी एजेंडे से लड़ने की तैयारी करेंगे। मतलब कि INDIA गठबंधन जो अपने आप को बोल रही है उसको पता है गठबंधन को कि विशेष सत्र में कुछ भी हो सकता है, कोई भी प्रस्ताव आ सकता है, तो इसके लिए तैयारी जरूरी है, तैयारी तेज करनी होगी और ये तैयारी लगातार जारी है। देखिए Congress के गठबंधन में और INDIA गठबंधन में क्या अहम फैसले होते हैं वो सब इस रूपरेखा से तय होगा कि देश में वन नेशन वन इलेक्शन ना आए। और देखिए वन नेशन वन इलेक्शन के साथ साथ कल जो बात हुई भारत नाम बदलने को और INDIA नाम से नहीं जानने को अब भारत को कि भारत लोग कहेंगे, जब से प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा गया है जी ट्वेंटी के इनविटेशन कार्ड पर, जो रात्रि भोज का इनविटेशन कार्ड है। तो देखिए ये तमाम मुद्दे अभी देश में चल रहे हैं और इस मुद्दे से केंद्र को भटकाने की कोशिश INDIA गठबंधन के राजनेता कर रहे हैं और कह रहे हैं कि केंद्र भी भटक गई है और इसी वजह से हम ये काम कर रहे हैं कि हम केंद्र के मंशा को पूरे होने नहीं देंगे। अधीर रंजन चौधरी ने भी इस कमेटी से साइड ले लिया और कहा मुझे इस कमेटी में नहीं रहना है। तो देखिए ये तमाम लोग हैं जो वन नेशन वन इलेक्शन के अगेंस्ट है, लेकिन pm modi ने एक संबोधन में कह दिया था कि वन नेशन वन इलेक्शन न केवल बहस का विषय है बल्कि भारत के लिए एक आवश्यकता है। उन्होंने कहा भारत में हर महीने चुनाव होता है जिससे विकास बाधित होता है, देश को इतना पैसा नहीं बर्बाद करना चाहिए, pm modi ने संबोधन में कहा है। देखिए देश का पैसा बचेगा, आज पहली मीटिंग इसकी आधिकारिक। आपको क्या लगता है अगर इसकी रूपरेखा तैयार हो जाती है तो आपको कितना फायदा होगा, जरूर कमेंट करें। और विपक्षी गठबंधन का ये जो रोना है आप किस तरीके से इसको ले रहे हैं, इसके बाबत भी जरूर अपनी टिप्पणी लिखना ना भूलें। बहुत शुक्रिया।